हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Profit study में। तो East Central Railway ECR की तरफ से आपका फाइनली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए मेरिट लिस्ट पब्लिक कर दी गई है। इसका नोटिफिकेशन फाइनली आ गया है। तो जो लोग भी बहुत परेशान थे कुछ लोग कि सर East Central Railway का सोनपुर डिवीज़न, कौन सा डिवीज़न का आया है, सोनपुर डिवीज़न का। इससे पहले आप लोगों को दानापुर का वगैरह का सारा कुछ का आ गया था, जिसका फाइनली डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन मेडिकल अभी चल रहा है। अब आपका East Central Railway का सोनपुर डिवीज़न का आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग मेरिट लिस्ट पब्लिक कर दिया गया है। तो चलिए फाइनली कुछ सारा कुछ बात करेंगे आज की इस वीडियो में कि कहाँ से देखना है और आपको पीडीएफ कैसे मिलेगा, मैं आपको सारा कुछ प्रोवाइड कर दूंगा। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं आपको बता देता हूँ कि अभी दो तीन, दो से तीन आपका रेलवे का अप्रेंटिसशिप का फॉर्म भरा रहा है। आप जल्दी से इसका फॉर्म फिलअप कर दीजिए, नहीं तो इसका लास्ट डेट बहुत नज़दीक है। और फाइनली इसका फिर जो ऑनलाइन क्लोजिंग है, वो ऑनलाइन जो लिंक है वो इनएक्टिव मतलब क्लोज हो जाएगा, फिर आप अप्लाई नहीं कर पाओगे। तो जो लोग भी चैनल पे नए, चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा, ताकि जो लोग भी इस, इसका मेरिट का वेस्ट वेस्ट कर रहे थे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, कि इसका मेरिट लिस्ट कब आएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का, उन सभी तक ये वीडियो पहुंच जाए। इसके रिगार्डिंग अगर आपके पास कोई इन्फॉर्मेशन है, अगर आपका सिलेक्शन हुआ है तो अपना जो टेंथ का, ठीक है, और आईटीआई का मार्क्स कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिएगा, ताकि जो लोग कभी अभी तक नहीं आया है या फिर कोई अदर डिवीज़न अदर जोन से वो लोग अप्लाई किए हैं तो उनका सिलेक्शन होगा या नहीं होगा, वो फाइनली वो लोग अपनी इस बात से डिसाइड कर पाएंगे। तो जिसका भी सिलेक्शन हुआ मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा, आग्रह करूंगा कि अपना स्कोर ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं फाइनली इसके ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, वहाँ से भी आप जाकर देख सकते हैं। और मैं इस ऑफिशियल लिंक पर भी अभी हूँ, East Central Railway, इसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा। हम अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारा WhatsApp GROUP का भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से क्लिक करके डायरेक्टली आप हमसे जुड़कर अपना डाउट पूछ सकते हैं। तो चलिए चलते हैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे और सारा कुछ देखने की कोशिश करेंगे, आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में लेकर जाना है और कब जाना है, कहाँ जाना है। तो देखिए हम आ गए हैं ecr के ऑफिशियल नोटिफिकेशन में। देखिए पूर्व मध्य rail East Central Railway Sonpur मंडल, ये सोनपुर डिवीज़न का आपका है। दस मई के डेट में नोटिफिकेशन रिलीज़ किया गया। ऑल कंसर्न में देखिए विषय का बात करें आपका तो engagement of shortlisted candidate for act apprenticeship training for various state of application notification number, ये आपका नोटिफिकेशन नंबर मेंशन किया हुआ है, ठीक है। ये आपका सारा कुछ यहाँ पे लेटर नंबर नोटिफिकेशन नंबर दिया हुआ है। टोटल कैंडिडेट का बात करें आपका तो 69 कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया। Has been receive the office of engagement act apprenticeship for imparting apprenticeship training under Apprenticeship Act 1961 vide letter under reference against the trade wise vacancy notify the vide letter under reference. Therefore it has been decided to call the All the candidate for verification of certificate, जिसको वी ओ सी बोला गया, verification of certificate as per schedule given below. चलिए आपका शेड्यूल जो है वो नीचे दिया हुआ है, चलिए शेड्यूल को एक बार देख लेते हैं। देखिए सीरियल नंबर ट्रेड, तो सीरियल नंबर आपका पाँच तक है। ट्रेड का बात करें तो fitter, blacksmith, welder, carpenter और पेंटर, टोटल आपका पाँच ट्रेड है यहाँ पे। उसके बाद बात करें तो देखिए notified vacancy against which engagement is to be considered, इसमें बात करें तो वैकेंसी कितना है और कितने कैंडिडेट को शॉर्टलिस्टेड किया गया है। इसमें आपका 1.5 टाइम्स कैंडिडेट को सिलेक्शन सेलेक्ट किया गया है पर सीट के लिए, ठीक है। बात करें तो देखिए आपका फीटर से, देखिए मैं पूरा क्लियर कर दे रहा हूँ, फीटर से आपका 21 वैकेंसी है जिसमें आपका 33 कैंडिडेट का डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए सेलेक्ट किया गया। ब्लैक स्मिथ का बात करें तो पाँच है तो आपका आठ वैकेंसी है, आठ कैंडिडेट का सिलेक्शन हुआ है। वेल्डर में से छः वैकेंसी है तो आपको दस कैंडिडेट का सेलेक्ट हुआ है। उसके बाद कारपेंटर में छः वैकेंसी है तो चार का सिलेक्शन हुआ है। बात करें पेंटर में नौ वैकेंसी है तो चौदह कैंडिडेट का सेलेक्ट हुआ है। तो देखिए टोटल फोर्टी सेवन वैकेंसी है जिसमें से आपका सिक्सटी नाइन कैंडिडेट को सेलेक्ट किया गया है। यहाँ पे बात करें आपका डेट का, तो देखिए यहाँ पे आठ नौ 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 नौ, सिर्फ आपका आठ को फीटर का है, बाकी सारा आपको दो से लेके पाँच तक आपका कितना तारीख को है तो नौ को आपका नौ छः मतलब नौ जून को आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का डेट दिया गया है। टाइम आपका दस बजे। प्लेस का बात कर ले वेन्यू का, तो सामुदायिक भवन सोनपुर, कहाँ जाना है आपको? सामुदायिक भवन सोनपुर में जाना है। क्या क्या लेके जाना है वो सभी भी देख लीजिए पहले एक बार, ये सारा आपको रख लेना है। पहला बात करें तो टेंथ का सर्टिफिकेट रख लेना है विथ मार्कशीट के साथ, मार्कशीट भी होना चाहिए। उसके बाद बात करें नेक्स्ट में कि आईटीआई पास सर्टिफिकेट होना चाहिए एनसीवीटी या फिर एससीवीटी के साथ, मार्क्स भी, मार्क्स सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। नेक्स्ट आपका बात करें पैन कार्ड, आधार कार्ड होना चाहिए। उसके बाद कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए, जो आपका स्टेट का नहीं चलेगा, आपका सेंट्रल गवर्नमेंट का कास्ट सर्टिफिकेट होना चाहिए। मैं फिर से आपको बता दे रहा हूँ, नहीं तो आपको वी ओ सी में आपको छाट दिया जाएगा, रिजेक्ट कर दिया जाएगा। आपका सेंट्रल नहीं चलेगा, आपको का आपका सेंट्रल चाहिए, स्टेट वाला सर्टिफिकेट नहीं चलेगा। तो आप चाहे जिस भी कैटेगरी से अप्लाई किए होंगे, S C, S T, O B C या फिर ई डब्ल्यू एस, तो आपको सेंट्रल का यहाँ पे सर्टिफिकेट बनाना पड़ेगा, क्योंकि आप सभी जानते हैं कि अप्रेंटिसशिप में आपका सेंट्रल वाला मांगा जाता है। चलिए नेक्स्ट देखिए, उसके बाद आपको पासपोर्ट चाहिए, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ चाहिए, कितना? दस चाहिए, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट आपका बात करें तो all the certificate marksheet as maintain in your online application, सारा कुछ में ऑनलाइन एप्लीकेशन में मेंशन होना चाहिए। अब medical fitness certificate for standard of physical fitness of act apprenticeship training as per the format attach, आपको जो भी फॉर्मेट बोला गया है उसमें आपको मेडिकल सर्टिफिकेट बनाना है। एक तो कॉलेज का होना चाहिए, एक आपका डिस्ट्रिक्ट लेवल का बना होना चाहिए, मतलब टोटल आपको दो सर्टिफिकेट मेडिकल का बनाना है। नेक्स्ट आपका बात करें, you are direct to register yourself on the website of minister of skill development and entrepreneur, that is apprenticeship dot India पे भी आपको रजिस्ट्रेशन करना है।
ठीक है, वहाँ पे आपको जाके अपना, अगर आप लोगों ने अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं किया तो वहाँ पे आपको W W dot apprenticeship India dot G O V पे आपको रजिस्ट्रेशन कर लेना है। Date of verification of certificate से पहले आपको वहाँ पे जो अपना प्रोफाइल को 100% कंप्लीट करके और वहाँ से जो प्रिंट मिलेगा पेज, उसको भी आपको साथ में वहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में लेकर जाना है। तो बात करें वहाँ की रजिस्टर आपको कैसे करना है, तो देखिए आपके सीधा अप्रेंटिसशिप होम पर जाना है और फाइनली आपको 100% प्रोफाइल कंप्लीट करना है और वहाँ पे सर्च अपॉर्चुनिटी वाला आपको इस्टेब्लिशमेंट का एक ऑप्शन मिलेगा, जिसमें आपको ये नंबर यहाँ पे डालकर सर्च करना है। देखिए नंबर आपको यहाँ पे दिख रहा है, इस नंबर को कॉपी करके वहाँ पे पेस्ट करके आपको सर्च करना है और फाइनली उससे अप्लाई कर देना है। East Central Railway Sonpur division का आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा। चलिए नेक्स्ट के अगर जो इंपॉर्टेंट है वो बात कर लेते हैं। तो देखिए ये क्या बोला, अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हैं हमारे WhatsApp GROUP का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज्वाइन करके डायरेक्टली मैसेज कर सकते हैं, रिप्लाई आपका किया जाएगा। Certificate VOC and produce print out of your profile on the date of verification of certificate. देखिए यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट बात बोला गया है कि candidate should have also careful note the following. A में देखिए कि e call letter is only a permission to appear for the verification of certificate and is no way guarantee engagement for, for the candidate of apprenticeship. ये सिर्फ आपका जो लेटर है, परमिशन जो आपका दे-, दिया जाएगा ई कॉल लेटर के माध्यम से, वो सिर्फ आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए है, ठीक है, आपका ज्वाइनिंग का अभी नहीं आया है। नेक्स्ट आपका बात किया जाए कि it is hereby inform that the number of candidate being called for VOC is the total shortlisted candidate, hence maybe qualifying VOC does not entitle a candidate for inclusive, ठीक है, in the next stage of the selection process as the next stage of selection process of training guide by extend rule only, ठीक है। ये सारा कुछ आपको यहाँ पे देख लेना है, आपको यहाँ पे पढ़ लेना है। यहाँ पे देखिए आपको नो हॉस्टल एकोमोडेशन अलाउ, आपको आने जाने का, रहने खाने का आपको बंदोबस्त अपना खुद से करना होगा। रेलवे सिर्फ आपको जो स्टाइपेंड होता है वो आपको हर एक महीना प्रोवाइड करेगी, बाकी आपको कोई भी और कुछ आपको रेलवे की तरफ से प्रोवाइड नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो ये, ये सारा कुछ आपको यहाँ पे देख लेना है। ट्रांसपोर्टेशन का भी आपको रह-, आने जाने का भी नहीं मिलेगा, रहने खाने का भी नहीं मिलेगा। तो देखिए यहाँ पे आप फाइनली आप लिस्ट पे आ गए हैं कि date of V O, VOC for shortlisted candidate selected for apprenticeship training in Sonpur division, serial number, trade, candidate name, father name, date of birth और आपका date of VOC, verification of certificate का डेट। ब्लैक स्मिथ का आपका सिर्फ आपका 8/6 से है, या फिर आप देख लोगे कि आपका इसमें नाम है तो आप जरूर कमेंट करके बताइएगा कि आपका परसेंटेज टेंथ में और आईटीआई में क्या था, ताकि बाकी जो भाई बहन आएंगे कमेंट बॉक्स में उनको उनसे बहुत हेल्प मिलेगा। तो आप ज़रूर से ज़रूर क-, कमेंट करके बताइएगा कि आपका जो कितना नंबर पे आपका स-, सिलेक्शन हुआ है, कितना नंबर पे आपका मेरिट बना और आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन जो है वो कब है, आपको कब जाना है।
आठ को या फिर नौ को, ठीक है। यहाँ पे देखिए आपका मेडिकल फिटनेस के रिगार्डिंग आपका यहाँ पे फॉर्मेट दिया गया है, इसी फॉर्मेट में आपको बनाना है। यहाँ पे आपका फोटो रहेगा, यहाँ सिग्नेचर रहेगा, name of candidate, father name, category, date of birth, ये सब डाल के आपको यहाँ पे सारा सर्टिफिकेट को रेडी करके यहाँ पे जाना है। तो I hope आज की इस वीडियो से आप ने जो भी आपका डाउट था वो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। ये आपको चाहिए तो आप हमारा WhatsApp GROUP को ज्वाइन कर लीजिएगा, वहाँ मैसेज करिएगा, आपको ये प्रोवाइड कर दिया जाएगा सोनपुर का जो डिवीज़न का आया है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के रिगार्डिंग। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में। जो लोग भी चैनल पर नए, चैनल को सब्सक्राइब करके कोई अगर कोई भी डाउट होगा तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर दीजिएगा। तब मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।